हेलो स्टूडेंट्स, अब हम लोग क्वेश्चन करने वाले हैं। क्वेश्चन क्या है? A small candle 2.5 centimetre in size is placed at 27 centimetre in front of concave mirror. तो कनकेव मिरर बनाओगे इस तरीके से, तो इधर आप इंसिडेंट साइड लोगे, ये रियल साइड होगा हमारा और ये वर्चुअल साइड होगा हमारा। इसका जो स्मॉल कैंडल का साइज है हमारा ये 2.5 सेंटीमीटर है और ये 27 सेंटीमीटर इधर रखा हुआ है। और कनकेव मिरर का जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है हमारा 36 सेंटीमीटर, तो फोकस कितना होगा 18 सेंटीमीटर। जब कार्टेशियन साइन कन्वेंशन यूज़ करोगे तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी नेगेटिव और फोकल लेंथ भी नेगेटिव। आपको फॉर्मूला पता है ना कि image distance v equals to U F by U minus F, then use C S C, ये तो पता है। V equals to you कितना है हमारा माइनस ट्वेंटी सेवन इंटू एफ कितना है माइनस एटीन बाई यू कितना है minus twenty seven minus F कितना है माइनस एटीन, कितना हो जाएगा minus minus plus twenty seven into eighteen बटा minus twenty seven plus eighteen, तो twenty seven into eighteen by nine कितना हो जाएगा ये फिफ्टी फोर सेंटीमीटर। ये माइनस में है तो माइनस, तो इसका मतलब ये यू जो वी जो आया हमारा माइनस फिफ्टी फोर सेंटीमीटर, तो माइनस साइन ये बताता है कि इमेज भी हमारा इधर से ही कहीं इधर बनेगा फिफ्टी फोर सेंटीमीटर के आसपास, इधर कहीं बनेगा इस एरिया में। इसका मतलब इमेज हमारा हमारा कैसा होगा, virtual sorry real, real side में बना है ना, ये मिरर का रियल साइड में है, तो इमेज कैसा होगा रियल। फिर आगे आपको क्या पूछ रहा है, लोकेशन ऑफ इमेज आ गया आपका। फिर आपको पूछ रहा है एंड मैग्नीफिकेशन, तो मैग्नीफिकेशन हमारा क्या होता है, मैग्नीफिकेशन हमारा होता है minus of v by u then u C S C, तो minus of v by u, ये हमारा मैग्नीफिकेशन आया। तो माइनस we कितना है हमारा यहाँ पे, वी कितना है माइनस ये फिफ्टी फोर और यू कितना है माइनस ट्वेंटी सेवन, तो ये माइनस माइनस कट गया, दो से कितना आ गया माइनस टू। ये माइनस साइन बताता है कि मैग्नीफिकेशन नेगेटिव है, तो इमेज कैसा हमारा हो जाएगा इन्वर्टेड, ये तो पता है इमेज कैसा बन जाएगा उल्टा इन्वर्टेड। और साइज ऑफ इमेज, तो height of image by height of object हमारा क्या होता है मैग्नीफिकेशन, इसलिए हाइट ऑफ इमेज क्या हो जाएगा two into height of object, two two है ना, तो minus two into height of object कितना था हमारा, ये था आपका लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट का candle candle twenty five sorry two point five, तो कितना आ जाएगा ये फाइव सेंटीमीटर माइनस में। इमेज कैसा बनेगा इसका ठीक उल्टा फिफ्टी फोर सेंटीमीटर दूर, और मैग्नीफिकेशन होगा इसका नेगेटिव, और हाइट ऑफ इमेज कितना आ जाएगा हमारे इसका माइनस फाइव सेंटीमीटर। तो ये कहानी हमने यहाँ पे देख लिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेम कुछ कहानी है, बस कनकेव के जगह पे यहाँ पे कन्वेक्स मिरर ले लिया गया है। तो ले लो कन्वेक्स मिरर, आप चाहे तो हम नहीं भी बना सकते, आपको ट्राई करने के लिए दे दूँ, फिर भी मैं बना देता हूँ इसको। एक कन्वेक्स मिरर है इस तरीके से, और इसके सामने 4.5 सेंटीमीटर निडल रखा हुआ है, कितना दूर? 12 सेंटीमीटर दूर। कितना? 12 सेंटीमीटर दूर। और इसका फोकल लेंथ कितना दे रखा है हमारा? 15 सेंटीमीटर। तब कार्टेशियन साइन कन्वेंशन यूज करो तो यू हमारा कितना हो गया? माइनस ट्वेल्व सेंटीमीटर। एफ कितना हो गया? पॉजिटिव साइड में लाई कर रहा है ये, तो प्लस फिफ्टीन सेंटीमीटर। ये रियल साइड और ये वर्चुअल साइड, ये तो पता है। We equals to हमारा क्या होता है? U F by U minus F, then use C S C. तो we equals to you कितना है हमारा? माइनस ट्वेल्व, एफ कितना है? Fifteen by minus twelve minus fifteen कितना आ जाएगा? ट्वेल्व इंटू फिफ्टीन, अब माइनस कॉमन लेकर जाएगा तो पंद्रह सत्ताईस ट्वेंटी सेवन, पाँच तीन पंद्रह, नौ तीन सत्ताईस, तीन तीन नौ, चार तीन बराबर पाँच चौका बीस बटे तीन, कितना आ जाएगा? V equals to twenty by three, approximately six point seven centimetre. तो पॉजिटिव आया, इमेज हमारा इधर रहेगा यहाँ से सिक्स पॉइंट सेवन सेंटीमीटर दूर, और इमेज हमारा हो जाएगा वर्चुअल, क्योंकि वर्चुअल साइड में बना है। इमेज कैसा हमारा हो जाएगा? वर्चुअल। फिर मैग्नीफिकेशन क्या है? तो मैग्नीफिकेशन हमारा क्या होता है? Minus V by U, then U C S C, minus six point seven by U कितना है हमारा? यू हमारा हो गया माइनस ट्वेल्व, माइनस माइनस कट गया, six point seven by twelve, तो अप्रोक्सीमेटली जो हमारा आ जाएगा यही हमारा height of image by height of object के बराबर। इसलिए हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमारा क्या हो जाएगा? हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमारा क्या हो जाएगा? माइनस माइनस तो कट चुका था, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा? Sorry, height of image six point seven by one twelve into height of object, six point seven by twelve into height of object कितना है? हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है हमारा ये फोर पॉइंट सेवन फाइव, तो फोर पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो जो आपका आंसर आएगा लगभग टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आ जाएगा। ये इसका आंसर हो गया। अब यदि ये मिरर के जितना नज़दीक जाएगा तो इसका साइज जो होगा उतना ही डिक्रीज करेगा। कन्वेक्स लेंस में जो कन्वेक्स मिरर में जब भी कोई ऑब्जेक्ट नज़दीक जाता है तो उसका जो इमेज का साइज जो होता है वो क्या होने लगता है? डिक्रीज करने लगता है, और इमेज भी हमारा मिरर की तरफ डिस्प्लेस होता है। तो इसलिए ये कंडीशन आपसे डिस्कस कर लिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, tank is filled with water to height of two twelve point five centimetre. एक टैंक को पानी से भर दिया गया है, कितना सेंटीमीटर हाइट तक? ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हाइट तक। ये जो है ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेंटीमीटर Twelve point five centimetre height तक इसको भर दिया गया है। फिर क्या कह रहा है, the apparent depth of needle lying at the bottom of tank is measured by microscope to nine point four centimetre. तो पहले बार जो अपरेंट डेप्थ मेजर किया गया यहाँ से, तो ये कितना दूर, नीडल यहाँ पे है नाइन, ये सॉरी नीडल यहाँ पे है नाइन पॉइंट फोर सेंटीमीटर। फिर आप कह रहा है what is the refractive index of water. अच्छा, तो what is refractive index of water, यहाँ पे कह रहा है if water is replaced by liquid, कोई बात नहीं, आपको पता है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर हमारा क्या होगा, real depth by apparent depth, तो real depth upon apparent depth. तो आपको real depth upon apparent depth, real depth जो है वो एक्चुअली कितना है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, नीडल तो यहाँ रखा हुआ है, तो twelve point five by apparent depth कितना है हमारा नाइन पॉइंट फोर। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर आराम से निकाल लो आप यहाँ पर twelve point five by nine point four approximately one point three three. अब यदि कह रहा है कि इसमें लिक्विड को चेंज कर दिया गया और तब अपरेंट डेप्थ आ गया हमारा सेवन पॉइंट सिक्स सेवन, तो अब इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताओ। तो सिंपल सी बात है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ लिक्विड कितना हो जाएगा, real depth by apparent depth कितना है यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव बाय कितना आ गया सेवन पॉइंट, और यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है, ये पूछ रहा है डिस्टेंस ये कितना होगा। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो लिक्विड जो दिया है नया लिक्विड का वो कितना दे रखा है हमारा वन पॉइंट सिक्स थ्री, तो म्यू बाय मैंने मान लिया ये डिस्टेंस एक्स, तो एक्स, तो म्यू का वैल्यू कितना है, म्यू का वैल्यू हमारा है ये one point six three, one point six three equals to twelve point five by x, x equals to twelve point five by one point six three, इसको काटोगे तो लगभग आ जाएगा सेवन पॉइंट सिक्स थ्री। ये जो गैप हमारा आ गया वो सेवन पॉइंट सिक्स थ्री आ गया। तो कह रहा है कि माइक्रोस्कोप को कितना एडजस्ट करना पड़ेगा इसको देखने के लिए। तो पहले आप नाइन पॉइंट फोर पे देख रहे थे, अब यहाँ पे देख रहे हैं, तो दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, nine point four minus seven point six three, six seven sorry seven seven point six seven subtract कर दो, approximately one point seven three centimetre आपको माइक्रोस्कोप को एडजस्ट करना पड़ेगा। अब देखो इन सब टाइप के जो क्वेश्चन है ना, इन सब टाइप के क्वेश्चन आपको जेई में आएंगे नहीं। Thirty five degree, forty seven degree, forty five, ये सब वैल्यू किसी को याद रहता नहीं है। ये क्वेश्चन देना ही एन सी ई आर टी के लिए थोड़ा सा मुश्किल है कि थर्टी फाइव डिग्री कौन वैल्यू याद रखेगा, कोई फोर्टी फाइव देता, कुछ देता तो पता भी चलता, कोई बात नहीं। यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगाओ, एयर है ग्लास है, तो यहाँ पे इस इंटरफेस पे स्नेल्स लॉ लगाओगे तो mu air Air into sine sixty degree किसके इक्वल हो जाएगा, mu g into sine thirty five degree. ये है द रिफ्रैक्टिव। तो म्यू, म्यू एयर कितना होता है वन और sine sixty root three by two equals to mu g और sine thirty five, sine thirty five का जो वैल्यू है वो लगभग देख लो जीरो पॉइंट फाइव सेवन। ये दिया रहेगा क्वेश्चन में, ऐसा रहेगा तो, नहीं तो एन सी ई आर टी जैसा क्वेश्चन इस टाइप के नहीं पूछे जाएँगे। Thirty five degree, thirty forty seven degree ये सब नहीं आता। यहाँ से म्यू जी का जो वैल्यू निकालोगे वो आपका जाएगा वन पॉइंट फाइव वन। उस तरीके से यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगाओ, एयर है one into sine sixty degree equals to किसके इक्वल हो जाएगा, वाटर है mu W into sine forty seven degree. देखो वही कहानी, वन इंटू साइन सिक्सटी कितना होता है root three by two, one into root three by two किसके इक्वल म्यू डब्ल्यू, और साइन फोर्टी सेवन का जो वैल्यू होता है जीरो पॉइंट सेवन थ्री। तो क्या यहाँ से म्यू डब्ल्यू आ जाएगा, आपका वैल्यू आएगा mu W root three by two by zero point seven three. Mu W का जो वैल्यू हमारा आ जाएगा वो कितना आ जाएगा वन पॉइंट थ्री टू। उसी तरीके से वाटर है और ग्लास है, तो ये एंगल पूछ रहा है, स्नेल्स लॉ लगा यहाँ पे mu air into sine forty five degree equals to mu g into sine, ये मैंने एंगल मान लिया थीटा, थीटा म्यू एयर निकाले हो वन और sine forty five one by root two equals to mu g, अभी म्यू जी निकाले हो वन पॉइंट फाइव वन डाल दो यहाँ पे one point five one into sine theta. यहाँ पे साइन थीटा का जो वैल्यू आएगा लगभग कितना आ जाएगा हमारा, साइन थीटा का वैल्यू आ जाएगा इसको one by root two into one point five one, इसको सॉल्व करोगे जीरो पॉइंट सिक्स वन आ जाएगा। तो थीटा हमारा कितना हो जाएगा थर्टी एट पॉइंट टू डिग्री। इस टाइप के क्वेश्चन आपसे नहीं पूछे जाएँगे, इस इतना एंगल कॉम्प्लिकेट करके पूछेगा भी, एंगल सिंप्लीफाई करके देगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, a small bulb is placed at bottom of tank containing water to depth of eighty centimetre. एक छोटा सा बल्ब जो है वो टंकी के नीचे डाल दिया गया है, एक छोटा सा बल्ब जो है वो टंकी के नीचे ऑन कर दिया गया है। तो बल्ब से आने वाली लाइट हमें वही दिखेगा जब तक इसका टोटल इंटरनल ये क्रिटिकल एंगल ना हो जाए। क्रिटिकल एंगल पे लाइट इस तरीके से चला जाएगा और हमें दिखाई यहाँ पे नहीं देगा, हमें वही लाइट दिखाई देगा जो क्रिटिकल एंगल तक है। ये एच हाइट मैंने मान लिया, ये एच, अच्छा तो हमें इस एरिया का लाइट हमें दिखा देगा, हमें इस एरिया का सिर्फ लाइट दिखाई देगा, ये एरिया का लाइट। बाकी इसके बाद क्रिटिकल एंगल हो गया, इससे ज़्यादा एंगल पे उस लाइट का टी आई आर हो जाएगा, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो जाएगा और वो हमें दिखाई नहीं देगा। तो सबसे पहले देखेंगे कि ये एंगल जो हमारा है, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल हमारा होना चाहिए क्रिटिकल एंगल, ये एंगल जो होना हमारा होना चाहिए, ये क्या होना चाहिए, एंगल क्रिटिकल एंगल होना चाहिए, ताकि ये 90 डिग्री पे चला जाए। थीटा से क्रिटिकल एंगल, ये भी एंगल हमारा होना चाहिए यहाँ पे, ये थीटा से क्रिटिकल एंगल। तो आपको पता है इसका जो रेडियस हमारा होगा, ये रेडियस है आर, और वो थीटा सी है तो ये भी थीटा सी।
तो आप मुझे बताओ टेन, ये भी रेडियस हमारा हो जाएगा R, tan theta C equal to tan theta क्या होगा, परपेंडिकुलर बाय बेस, तो परपेंडिकुलर कितना आर और बेस क्या है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये एच आर बाई एच, तो आर इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा H tan theta C, R equal to H tan theta C, critical angle. तो आपको पता है कि क्रिटिकल एंगल यहाँ पे जो होगा थीटा सी जो हमारा होगा वो कितना होता है, sine inverse mu refracted, mu refracted क्या है, air, mu refracted by mu incidence, ये पता है आपको। तो थीटा सी हमारा क्या होगा, साइन इनवर्स, म्यू रिफ्रैक्शन हो रहा है एयर में और आ रहा है वाटर से, वाटर का कितना होता है फोर बाई थ्री, तो थीटा सी हमारा कितना होगा sine inverse three by four, तो साइन थीटा सी हमारा कितना आ गया थ्री बाई फोर। यहाँ से टेन थीटा सी निकाल दो, इसलिए टेन थीटा सी हमारा क्या हो जाएगा, टेन साइन थीटा आ गया पी बाई एच, तो टेन थीटा हमारा क्या हो जाएगा P by B, three by B क्या होगा under four square plus minus three square, तो सोलह माइनस नौ सात, three by root seven, tan theta C आ गया थ्री बाई रूट सेवन। इसीलिए रेडियस हमारा क्या हो जाएगा एच टेन थीटा सी ऊपर जो है, तो एच का वैल्यू कितना दे रहेगा, कितना हाइट तक है eighty centimetre, eighty into theta C कितना आ गया हमारा थ्री बाई रूट सेवन। तो इसका जो वैल्यू आ जाएगा हमारा वो लगभग लगभग एट्टी बाई ये कितना आ जाएगा नाइन्टी पॉइंट सेवन सेंटीमीटर। एरिया और ये, ये एरिया हमारा क्या होगा पाई आर स्क्वायर, तो एरिया हमारा क्या होगा पाई आर स्क्वायर, पाई का value twenty two by seven और रेडियस कितना निकला आपका नाइन्टी पॉइंट सेवन का स्क्वायर। इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा two point five eight metre square. Area हमें कितना लाइट तक, कितना तक लाइट का बल्ब दिखाई देगा हमें two point five eight centimetre square. इस बात को आप याद रख लेना।